हाँ तो मेरे हीरो, क्या हाल चाल मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ Ncert गणित class 10th math का अध्याय छः, जिसका नाम है त्रिभुज। और इसके अंतर्गत जो हमारे पास Prashnawali 6.2 आता है, इसके जितने भी सारे प्रश्न हैं उन सभी को एकदम रापचिक स्टाइल में समझने का पूरा प्रयास करेंगे, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि यदि आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है तो गूगल में सर्च कर लेना। गूगल में सर्च करना क्या, Pankaj study, S T U D Y study centre dot com, है ना। तो गूगल में सर्च कर लेना Pankaj study centre dot com, वहां पे जा करके सभी सब्जेक्ट का ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हो। और मेरा कोर्स चलता है दो सौ निन्यानवे रुपये का, आप इसे परचेज कर सकते हैं। नंबर है पचासी इक्यासी अस्सी उनतीस उनतीस। इस नंबर पे मैसेज करना और कहना कि हमें Pankaj sir का कोर्स चाहिए तो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। नंबर यहाँ पे लिख देते हैं पचासी इक्यासी अस्सी उनतीस उनतीस, इस नंबर पे मैसेज करना। जो व्हाट्सएप पे बैठा हुआ है बंदा वो रिप्लाई दे देगा, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले क्वेश्चन का हेडिंग लाइन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है कि आकृति छह दशमलव एक सात में पहले और दूसरे में, पहले में डी समांतर बीसी है और दूसरे में क्या है, उसमें भी पहले और दूसरे में दोनों में डी समांतर बीसी ही है। तो पहला में आपको ईसी ज्ञात करना है और दूसरा में एडी ज्ञात करना है। क्लियर? तो ये हमें ज्ञात करना है। तो क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको समझ में आना चाहिए, क्या समझ में आना चाहिए, तो प्रमेय छह दशमलव एक और प्रमेय छह दशमलव दो ये आपको आना ही चाहिए क्वेश्चन को शुरू करने से पहले। तो मेरे भाई प्रमेय है ना, प्रमेय छह दशमलव एक वास्तव में क्या है, ये जो है ना ये थेल्स प्रमेय है। क्या है ये? थेल्स प्रमेय है। क्लियर? अब मैं थेल्स प्रमेय यहां पे इसको समझने के लिए एक त्रिभुज बना लेते हैं। हमने एक त्रिभुज बना लिया, इसका नामकरण करते हैं सर, ये है P और ये है Q और ये है R, और QR के समांतर एक रेखा खींचते हैं BC। मैंने BC रेखा खींचा, ठीक है। तो थेल्स प्रमेय क्या कहता है कि यदि है ना कोई रेखा, मान लेते हैं कि QR के समांतर कोई रेखा खींचा जाता है तो उस त्रिभुज में क्या होता है, संगत भुजाओं के जो अनुपात होते हैं वो आपस में बराबर होते हैं। तो बराबर कर देंगे तो हम यहां पे लिखेंगे हमारे पास QR के समांतर BC रेखा खींचा गया है या फिर BC के समांतर QR रेखा कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम यहां पे लिखेंगे कि QR parallel यानी समांतर जो है वो BC है। जब ये समांतर होगा किसी भी त्रिभुज में, जब ये रेखा इस रेखा के समांतर होगा तो याद रखना कि उनके संगत भुजा का जो अनुपात होंगे वो आपस में बराबर होंगे। तो संगत भुजा का अनुपात कहने का मतलब कि पीबी, पीबी खींचो तो पीबी अनुपात का मतलब होता है बट्टा, तो पीबी बट्टे में क्या होगा BQ है ना, बराबर में पीसी और बट्टे में क्या हो जाएगा सी आर ये मैंने कर दिया। कोई दिक्कत? नहीं दिक्कत। तो ये प्रमेय छह दशमलव एक लागू होता है, इसमें हम क्वेश्चन को काफ़ी ज़्यादा हम सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। अब प्रमेय छह दशमलव दो क्या कहता है? जिस जस्ट इसका उल्टा होता है। प्रमेय प्रमेय छह दशमलव दो। प्रमेय छह दशमलव दो वास्तव में है क्या? ये क्या है? थेल्स प्रमेय का विलोम है, यानी थेल्स प्रमेय का उल्टा है मेरे भाई। इसमें क्या होता है, सबसे पहले तो एक त्रिभुज ले लीजिए। हम यहाँ पे त्रिभुज लेते हैं, मैंने त्रिभुज लिया, इसका नाम रख देते हैं, चलो P है ना, Q और ये रहा R। क्यू आर के समांतर मान लो कि ये BC कोई रेखा खींचा हमने, चलो खींच दिया। अब उसके बाद होता क्या है इसमें कि अगर इसके संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर है तो हम कह सकते हैं कि ये रेखा इस रेखा के पैरेलल है। तो आइए, मतलब पीबी पीबी बट्टे में BQ और बराबर में पीसी और बट्टे में CR। तो संगत भुजाओं का अनुपात बराबर है तो हम कह सकते हैं कि BC समांतर जो है वो क्यू आर के है, ये विलोम हुआ। तो आपने प्रमेय छह दशमलव दो को भी समझ लिया बढ़िया से। अब हम क्या करेंगे सर, आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन ये दिया गया है, पहला को हम सॉल्व करेंगे। तो त्रिभुज एबीसी हमारे पास है, तो हम यहां पे लिखेंगे सबसे पहले हल। मैंने लिखा हल। अब लिखेंगे चूंकि है ना त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में क्या दे रखा है कि डी ई समांतर क्या है, डी समांतर बी सी है ना, डी ई समांतर बी सी है, बी सी है। अब मेरे भाई डी समांतर बीसी है तो प्रमेय छह दशमलव एक के कंडीशन लगाते हैं कि यदि ये रेखा इस रेखा के समांतर होता है, है ना, तो हम क्या कहते हैं उसके संगत भुजा का अनुपात आपस में बराबर होता है। कहने का मतलब ए डी बट्टे में डी बी और ए ई बट्टे में ई सी हो जाएंगे। क्लियर। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं आसानी से कि डी समांतर बी सी है, इसलिए काहे नहीं चल रहा है मेरे भाई, इसलिए क्या लिखेंगे, इसलिए ए डी, तो हम लिखते हैं ए डी और बट्टे में डी बी, तो हम लिखते हैं डी बी और बराबर में ए ई, तो हम लिखते हैं ए ई और बट्टे में ई सी, तो हम लिखते हैं ई सी, है ना, मैंने लिख दिया। अब यहां से क्या करेंगे, मान रखेंगे। ए डी का मान कितना है सर, एक दशमलव पाँच है तो एक दशमलव पाँच, और डी बी का मान कितना है, डी बी का मान है तीन सेंटीमीटर, ठीक है, अच्छी बात है, बराबर। ए ई का मान है एक और बट्टे में ई सी आपको ज्ञात करना है, नहीं माना यही निकालना है, कह रहा था भी था पहला में ई सी ज्ञात करना है, तो हम लिखेंगे क्या, ई सी, हमने ई सी लिख दिया। अब यहां से क्या करेंगे, आप काट सकते हैं ना, डेढ़ दूना तीन, ये कट गया।
एक मर्तबे। अब ईसी में एक में गुना करेंगे तो ईसी ही होगा, बराबर में दो से एक में गुना करेंगे तो दो। ये हमारे पास आंसर आ गया। कोई दिक्कत? नहीं दिक्कत, है ना? तो आपने समझ लिया इस प्रश्न को। आइए आगे बढ़ते हैं सर। दूसरा प्रश्न आपको सॉल्व करना है, बड़ा सिंपल है। हम लिखेंगे चूंकि डी समांतर हमारे पास क्या है, बीसी इस त्रिभुज में, तो लिखेंगे चूंकि त्रिभुज ए बी सी में क्या है, डी ई पैरेलल जो है वो बी सी है, बी सी है, बी सी है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ए डी बट्टा में डी बी और ए ई बट्टा में ई सी, है ना। तो हम यहाँ पे लिखते हैं सर, ठंड लगने लगता है, एसी हवा बंद कर दिए हैं, है ना। आइए तो हम यहाँ से क्या कर सकते हैं सर, देखो एडी बट्टे में डीबी, हाँ कर देते हैं, क्या दिक्कत है। तो एडी और बट्टे में डीबी, तो हम लिखते हैं डीबी बराबर में एई बट्टे में ईसी, तो एई बट्टे में ईसी, ये हो गया। अब क्या करेंगे, एडी का मान क्या है सर, एडी का मान कुछ नहीं, खाली है, वही निकालना है, तो आप एडी ही रहने दो ना सर। डीबी का मान क्या है सर, डीबी का मान है सात दशमलव दो, तो सात दशमलव दो बराबर में आ, उसके बाद एई का मान कितना है, एक दशमलव आठ है, तो एक दशमलव आठ रखो, और बट्टे में ईसी का मान कितना है, पाँच दशमलव चार है, तो पाँच दशमलव चार। अब यहाँ से काटो, इसको काट सकते हैं सर, दशमलव के बाद एक अंक, इधर भी दशमलव के बाद एक अंक, तो दशमलव से दशमलव कैंसिल, अठारह तिरी चौवन, ये कट गया, ऊपर जाएगा एक। अब यहाँ कुछ कटने वाला है क्या, है ना, हम्म तो देखते हैं, जो कटने वाला वो काटेंगे, नहीं कटने वाला नहीं काटेंगे। एडी से तीन में गुना कर दो, है ना, और सात दशमलव दो से एक में गुना कर दो, आप आसानी से गुना कर सकते हैं, है ना, या फिर डायरेक्ट भी काट सकते हैं यहाँ से, पहले गुना करके एक बार स्टेप बढ़ा लो सर। एडी से तीन में गुना करेंगे तो थ्री ए डी हो जाएंगे, अब बराबर में सात दशमलव दो से एक में गुना करेंगे तो सात दशमलव दो हो जाएंगे। अब सर इसको काटो, तीन से काट सकते हैं, दो दशमलव चार से, चौबीस तिहाई बहत्तर होता है, ये कट गया। तो एडी का मान क्या है सर, एडी का मान आया दो दशमलव चार। अब कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत, ये लो हमारे पास आंसर आ गया, है ना। तो ये आपने समझ लिया सर, क्लियर। अब हम क्या करेंगे सर, ये आपने समझा पहला का, ये दोनों प्रश्न आपने बेहतरीन तरीके से समझा। अब दूसरा प्रश्न को हम समझेंगे सर। तो आइए दूसरा प्रश्न हम कैसे समझेंगे। यहाँ कहता है किसी त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी क्यू और पी आर पर क्रमशः बिंदु ई और एफ स्थित है, तो निम्नलिखित में से प्रत्येक स्थिति के लिए बताइए कि क्या ई एफ समांतर क्यू आर है। कोई दिक्कत नहीं, इसका पहले पहला क्वेश्चन लेते, ये पहला लिए। अब इस क्वेश्चन के हिसाब से जो हेडिंग लाइन दिया उस हिसाब से हम क्या करेंगे, त्रिभुज बनाएंगे और उसको समझेंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं सर, त्रिभुज सिलेक्ट करते हैं। हमने त्रिभुज सिलेक्ट किया। अब कहता है त्रिभुज पी क्यू आर, है ना, तो हम यहाँ पे बनाते हैं सर, पहले त्रिभुज जो है वो पी क्यू आर बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने बना लिया पी, ये बना लिया क्यू और ये बना लिया हमने आर, है ना। तो त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी क्यू, तो पी क्यू ये है और पी आर, तो पी आर ये है, क्रमशः बिंदु ई और एफ स्थित है, मतलब पी क्यू पे जो है ई स्थित है और पी आर पे है एफ स्थित। तब पी क्यू ये है, इस पर हम क्या करते हैं, ई बिंदु स्थित कर देते हैं, ई हो गया। और पी आर पे जो है वो F, P R, P R पे जो है वो एफ हम स्थित कर देते हैं, है ना, स्थित कर दिए। तो निम्नलिखित में से प्रत्येक स्थिति के लिए बताइए कि क्या ई एफ समांतर क्यू आर है, मतलब ये जो है इसको मिला देंगे, ई एफ समांतर क्यू आर है, ये आपको बताना है सिद्ध करके। तो ई एफ समांतर क्यू आर कब होगा, कब होगा, जब पी ई बटे में ई क्यू बराबर में पी एफ बटे में एफ आर, दोनों इसके भुजाओं का जो अनुपात है वो आपस में बराबर होंगे तभी ना होगा, नहीं तो नहीं होंगे, है ना। तो हम क्या करेंगे सर, आइए ना, क्या दिक्कत है, सॉल्व करेंगे। हम लिखेंगे क्या कि सिद्ध करना है, है ना, सिद्ध करना है। कहता है ना कि निम्नलिखित में से प्रत्येक स्थिति के लिए बताइए कि क्या ई एफ समांतर क्यू आर है, यही हमको सिद्ध करके बताना है। तो ई एफ समांतर क्यू आर कब होगा, जब इनके भुजाओं का अनुपात बराबर होगा, कहने का मतलब पी ई बटे में ई क्यू और बराबर में पी एफ बटे में एफ आर। तो हम लिखते हैं कि चूंकि त्रिभुज ए ए बी नहीं, ए बी सी नहीं है, पी क्यू आर है, पी क्यू आर में, पी क्यू आर में सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, करना है ई एफ, ई एफ समांतर क्यू आर, क्यू आर, ठीक है, ई एफ समांतर क्यू आर, और यह, और यह तभी हो सकता है, तभी हो सकता है, सकता है जब, जब भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर हो, यानी पीई बटे में ई क्यू है ना, बराबर पी एफ बटे में एफ आर, दोनों बराबर हो। अगर मान दिया गया है तो इस सब का मान पुट करना है इसमें और देखना कि दोनों बराबर आता है कि नहीं आता है, ठीक है। तो आइए हम क्या करते हैं, मान पुट करेंगे। सबसे पहली बात है पी का मान है तीन दशमलव नौ सेंटीमीटर, पीई, पीई है तीन दशमलव नौ सेंटीमीटर और ई क्यू हमारे पास तीन सेंटीमीटर, ई क्यू हमारे पास तीन सेंटीमीटर, पी एफ है हमारे पास तीन दशमलव छः सेंटीमीटर और एफ आर हमारे पास है दो दशमलव चार सेंटीमीटर, ठीक है। ये मैंने कर दिया। अब यहां से क्या कर सकते हैं सर, है ना, यहां से देख लो ना, पी हमारे पास कितना है, पी हमारे पास तीन दशमलव नौ है तो तीन दशमलव नौ और बटे में ई क्यू कितना है सर, ई क्यू हमारे पास है तीन, बराबर में पी एफ कितना है तो तीन दशमलव छः और एफ आर कितना है दो दशमलव चार। देखो दशमलव के बाद एक अंक, दशमलव के बाद एक अंक, ई दशमलव से दशमलव कैंसिल कट जाएगा, ई दशमलव हटेगा तो इधर बट्टे में जीरो पड़ेगा। अब देखो क्या सच में ये बराबर है, काट करके देख लेना इसको, है ना। बारह तिहाई छत्तीस, आठ तिरी चौबीस, कट गया, तीन चौके बारह और दो चौके आठ। अब इसके बाद नहीं कटेगा। अभी कटने वाला है क्या, देखो तेरह तिहाई उनचालीस है ना, तेरह तिहाई उनचालीस, इसको काटो कि तेरह तिहाई उनचालीस आ दस तिहाई तीस, तेरह तिहाई उनचालीस तो दस तिहाई तीस, ये आया, कट गया हमारे पास। उसको भाग दे करके देखना कितना आता है, है ना। तो ये हमारे पास क्या आया, तेरह बटा में दस, तेरह बटा दस अब बराबर में तीन बटा में दो आया। देखो भाग दे करके क्या आता है कि नहीं आता है, देख लेना गौर से, दिख रही है ना, ये दिख रही है ना बढ़िया से। आइए देख लेते हैं चेक करके, दस से तेरह में भाग देंगे तो एक दशमलव तीन आएगा, ये क्लियर है। दो से भाग दे करके देखो तीन में, दो एकम दो घटा देंगे तो एक दशमलव जीरो, कितना होगा भाई, दो पंचे दस, ना ना नहीं होगा, बराबर नहीं होगा, ये दोनों बराबर है नहीं है बराबर। तो हम लिखेंगे कि चूंकि यहां से लिख देते हैं, चूंकि पीई बटे में ई क्यू बराबर नहीं है किसके, तो पी एफ बटे में एफ आर के, इसी पे न मान ये रखे हैं तो बराबर नहीं आया है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ई एफ समांतर क्यू आर नहीं है, नहीं है। क्लियर, ई एफ समांतर क्यू आर नहीं है, ये आपने समझ लिया मेरे भाई। ओके चलिए अच्छी बात है सर। अब हम क्या करेंगे सर, आगे बढ़ेंगे, है ना। तो दूसरा आपने सॉल्व कर लिया सर, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा का हम दूसरा सॉल्व करेंगे, उसमें भी यही कंडीशन, तो यहाँ पे रखते हैं इसको, और तू भी, तू इधर का बुआ रहा है, तू उधर जा। अब यहाँ पे देखो, इसमें भी वही त्रिभुज पहले बना लेंगे, हमने त्रिभुज बना लिया। उसके बाद नामाकरण वही पी क्यू आर, तो हम लिखेंगे पी, उसके बाद क्यू और उसके बाद यहाँ पे आर. तो पी क्यू आर हमने लिख दिया कि भुजाओं पी क्यू और पी आर पर क्रमशः, तो पी क्यू और पी आर पर क्रमशः बिंदु ई और एफ स्थित है। आइए ई और यहाँ पे एफ स्थित है, दोनों को मिला दो, है ना। ई एफ स्थित है, निम्नलिखित में से प्रत्येक स्थिति के लिए बताएगी क्या ई एफ समांतर क्यू आर है, बस वही कंडीशन है। हम यहाँ पे लिख देंगे सबसे पहले पी का मान कितना है चार, चार लिख दो ना सर। क्यू, क्यू ई का मान कितना है चार दशमलव पाँच, तो चार दशमलव पाँच लिख दो। उसके बाद पी एफ का मान कितना है, तो पी एफ का मान है आठ, आठ लिख दो। और आर एफ का मान कितना है नौ, तो हम लिखेंगे नौ, है ना। अब हमको सिद्ध करना क्या है सर, सिद्ध करना है कि क्या ई एफ समांतर क्यू आर है, है ना। तो ई एफ समांतर क्यू आर तभी हो सकता है जब उसके भुजाओं का अनुपात बराबर है। तो हम लिख देंगे चूंकि सिद्ध करना है, सिद्ध करना, करना है क्या, तो ई एफ समांतर क्यू आर, क्यू आर और यह तभी हो सकता है, तभी हो सकता है, सकता है जब, जब उनकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर हो, मतलब पी ई बटे में ई क्यू और बराबर में पी एफ बटे में एफ आर, है ना। ये मैंने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। आइए अब यहां से क्या करेंगे सर, पी हमारे पास कितना है चार, ई क्यू हमारे पास कितना है चार दशमलव पाँच, है ना। कोई दिक्कत नहीं है सर, कोई दिक्कत नहीं है। पी हमारे पास चार है, आइए हम मान इसमें पुट करते हैं यहाँ पे, ठीक है, इसमें फिट कर दो ना सर। पी हमारे पास कितना है चार, तो हम लिखेंगे चार और बट्टे में ई क्यू हमारे पास है चार दशमलव पाँच, बराबर में पी एफ है हमारे पास आठ और एफ आर हमारे पास है नौ। दशमलव हटेगा तो ऊपर जीरो पड़ेगा, दशमलव हट जाएगा तो इधर जीरो पड़ जाएगा। अब काट दो सर, आठ पंचे चालीस और नौ पचे पैंतालीस कट गया, तो हमारे पास देख सकते हैं आठ बट्टा नौ अब बराबर में आठ बट्टा नौ, दोनों बराबर हो गया। तो हम लिखेंगे क्या, चूंकि चूंकि पी ई बटे में ई क्यू है ना बराबर है पी एफ बटे में एफ आर के, ये बराबर है, इसलिए हम कह सकते हैं मेरे भाई, इसलिए हम क्या कहेंगे, इसलिए इसलिए हम कह सकते हैं कि ई एफ़ समांतर क्यू आर है, राइट। ये आपने देख लिया। इसी तरीके से हम क्या करेंगे, ये भी प्रश्न आ, मतलब इसको भी हम सॉल्व कर लेंगे। क्लियर? तो उधर जाना रे, ये इधर आया और थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। तो पहले तो आप त्रिभुज बना लो, चित्र बना लो। चित्र तो आपको पता हो ही हो गया, ये सभी क्वेश्चन में तो वैसा ही है जैसा आपको चाहिए, है ना। ये मैंने बना दिया, राइट। हेलो हेलो, सब ठीक है, बढ़िया ना। ये हमारे पास क्या है, P है, ये हमारे पास Q है, ये हमारे पास R है, और किसके समांतर है, तो EF समांतर, EF समांतर QR। वही चित्र है, मैं समझा चुका हूं इसमें। हाँ, तो अब यहाँ पे लिखो सबसे पहले कि EF समांतर QR कब होगा। यहाँ पे लिखेंगे चूंकि EF, चूंकि EF समांतर QR सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, करना है, करना है, है ना, जो सिद्ध करना है, और यह तभी संभव है, संभव है जब क्या PE बटे में EQ अब बराबर में PF बटे में FR हो, राइट। चलिए अच्छी बात है सर। अब क्या करेंगे सर, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, हम इसमें मान पुट करेंगे। तो सबसे पहली बात देखो, PQ का मान कितना एक दशमलव दो आठ। PQ, PQ मतलब समझ रहे हैं, PQ का मतलब ये हुआ यहां से लेकर के यहां तक, मतलब PQ यहां से लेकर यहां तक है, और इसका मान कितना है सर, एक दशमलव दो आठ। तो आइए एक दशमलव दो आठ लिखते हैं, हमने लिख दिया। PR का मान कितना है, दो दशमलव पाँच छः। PR कौन है, ये PR है। आइए PR हम खींचते हैं सर, PR, PR का मान कितना है सर, PR का मान है दो दशमलव पाँच छः, ये मैंने लिख दिया दो दशमलव पाँच छः सेंटीमीटर। अब PE का मान कितना है, जीरो दशमलव एक आठ। PE का मान, PE ये है, PE का मान कितना है, जीरो दशमलव एक आठ, हमने लिख दिया। अब PF का मान कितना है, जीरो दशमलव तीन छः। PF, PF, PF का मान है जीरो दशमलव तीन छः। अब मेरे भाई ये पता कीजिए, जब ई ई है ना हाँ ई पी ई का मान है ज़ीरो दशमलव एक आठ तो ई क्यू का मान कितना होगा? तो हम क्या करेंगे, जो यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी दे रखी है, उनमें से घटा देंगे तो निकल जाएगा आसानी से। मतलब पी क्यू में से ई पी घटा दो, यानी पी ई घटा दो तो हमारे पास ई क्यू निकल जाएँगे। क्योंकि यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी हमारे पास एक दशमलव दो आठ है है ना? तो हमको इतना निकालना ई क्यू की दूरी निकालनी है। तो ई क्यू की दूरी निकालने के लिए पी की दूरी घटा दो। तो आइए हम घटा देते हैं। हम घटा देंगे मतलब एक दशमलव दो आठ में से ज़ीरो दशमलव एक आठ घटा देंगे। आठ में से आठ गया तो ज़ीरो, है ना? आठ में से आठ गया तो ज़ीरो, दो में से गया तो एक दशमलव एक है तो एक। दशमलव ज़ीरो का कोई वैल्यू नहीं तो एक दशमलव एक हमारे पास आ गए। तो हम यहाँ पे लिखेंगे एक दशमलव एक। अब इसको एफ़ आर में देख लो, क्या होगा हमारे पास सर, है ना? तो हम एफ़ आर में देखेंगे क्या कर सकते हैं सर, जो करना है वो करो, क्या दिक्कत है। तो मेरे भाई आ, घटा देंगे वही पी आर है ना, ठीक है, पी आर की दूरी में से पी एफ़ की दूरी घटा देंगे तो एफ़ आर आ जाएगा। मतलब दो दशमलव पाँच छः में से घटा देंगे ज़ीरो दशमलव तीन छः। अब घटा देंगे तो छः में से गया तो ज़ीरो, पाँच में से तीन गया तो दो, दशमलव दो दशमलव दो में से ज़ीरो जाएगा तो दो, मतलब दो दशमलव दो हो जाएँगे, दो दशमलव दो हो जाएँगे। क्लियर? तो ये हमारे पास दो दशमलव दो। <clears throat> अब क्या कर सकते हैं सर, अब यहाँ से क्या कर सकते हैं सर, देख लो, जो करना है करो, है ना। इसमें मान फिट करो, पी का मान कितना है सर, ज़ीरो दशमलव एक आठ और बट्टे में ई क्यू का मान कितना है, ई क्यू का मान है एक दशमलव एक। उसके बाद क्या है सर, पी एफ का मान कितना है तो ज़ीरो दशमलव तीन छः और एफ आर का मान कितना है सर, दो दशमलव दो। ये हमारे पास है। अब हम क्या कर सकते हैं, काटो फोटो जो भी करना है करो, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं सर, आइए क्या दिक्कत है। देखो भाई, दशमलव हटेगा, दशमलव के बदले एक आता है, मतलब अठारह और बदले दशमलव के बदले एक, है ना, जयगो जी जयगो संख्या तयगो जीरो, तो मतलब दूगो संख्या तो दूगो जीरो, और बटा में एक दशमलव एक है मतलब ग्यारह बटे दस होगा, ये मैंने कर दिया। और बराबर में इसको तो ये होगा छत्तीस बटा में एक सौ, ये हो गया, और बटा में ये होगा बाईस बटा में दस, ये मैंने कर दिया। इसको जब इधर सॉल्व करेंगे तो अठारह बटे में एक सौ, है ना, ये मेन बटा, बटा का मतलब भाग, भाग को गुना में ले जाएंगे तो दस ऊपर और बटे में ग्यारह हो जाएंगे, बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा छत्तीस बटा में एक सौ, है ना, छत्तीस बटा में एक सौ, और बटा का मतलब भाग, भाग को गुना में ले जाएंगे तो क्या होगा दस ऊपर जाएगा और बटे में बाईस नीचे आ जाएंगे, है ना।
अब क्या कर सकते हैं सर? हाँ काटो ना, क्या दिक्कत है? जो कटने वाला है काटो। ई चेला से ई चेला कैंसिल कट गया। अब कुछ कटने वाला है क्या? देखो हम्म पाँच दूना, देखो इसको कैसे काटोगे? अठारह दूना छत्तीस काट दो इसको। तो आइए हम काट देते हैं। अठारह दूना छत्तीस, ये कट गया, ठीक है। ग्यारह दूना बाईस, ये कट गया, ये भी ठीक है। ई ज़ीरो से ई ज़ीरो कट गया। अब देखो बराबर नज़र आएँगे। ये अठारह है तो अठारह लिखो और बट्टे में ग्यारह और दस, ग्यारह से दस में गुना करेंगे, ग्यारह दस एक सौ दस, बराबर में अठारह है, इधर एक छिपा हुआ है मतलब अठारह ही होगा और बट्टे में ग्यारह से दस में गुना करेंगे तो एक सौ दस। ये दोनों बराबर है, बिल्कुल बराबर है। तो हम कह सकते हैं सर कि चूँकि लिखेंगे, चूँकि चूँकि पी ई बटे में ई क्यू बराबर है पी एफ़ बटे में एफ़ आर के, है ना? पी बटे में ई क्यू बराबर है पी एफ़ बटे में एफ़ आर, है ना? इसलिए इसलिए क्या करेंगे सर? हम्म इसलिए हम लिख सकते हैं sir E F parallel Q R Q R, ठीक है? है। तो आपने इस प्रश्न को सॉल्व कर लिया सर। अब क्या करेंगे सर? आगे बढ़ते हैं सर। तीसरा प्रश्न क्या है सर? है ना? तीसरा प्रश्न, आकृति छह दशमलव एक आठ में यदि एल एम समांतर सी बी और एल एन समांतर सी डी हो तो सिद्ध कीजिए कि ए एम बटे में ए बी बराबर में एन बटे में ए डी है, है ना? ये सिद्ध करके हमें बताना है सर, कोई दिक्कत नहीं सर। आप क्या कर सकते हो, जैसे देखो आकृति एक दशमलव आठ ये हमारे पास है, इसमें एल एम समांतर सी बी है। एल एम कौन है? ये हमारे पास एल एम है, और एल एम समांतर सी बी है तो सी बी हमारे पास ये है, तो एल एम समांतर सी बी है और एल एन समांतर सी डी, तो एल एन किसमें है? इसमें है, एल एन समांतर सी डी ये है, है ना? तो सिद्ध करना है ये हमको, कोई दिक्कत नहीं। आइए सबसे पहली बात है, पहला कंडीशन हमको दे रखा है क्या सर? पहला कंडीशन है एल एम समांतर सी बी, तो एल एम समांतर सी बी के अनुसार चलेंगे। ये हमारे पास एल एम समांतर सी बी है, तो एल एम समांतर सी बी किस त्रिभुज में है? इस त्रिभुज में। हम यहाँ पे आपको हाईलाइट कर देते हैं, इस त्रिभुज में एल एम समांतर सी बी, तो इसी त्रिभुज में हम चलेंगे, है ना? तो हम लिखते हैं क्या सर, पहले लिखो सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, करना है, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है सर? तो ए एम <clears throat> बटे में ए बी बराबर में ए एन बटे में ए डी, ये मैंने लिख दिया, है ना। अब क्या कर सकते हैं सर, हेलो हेलो कर सकते हैं <laughs> जो करना है करो ना सर, ये हमको सिद्ध करना है, ठीक है। तो चलते हैं त्रिभुज, है ना, त्रिभुज किस में सर, एबीसी में चलते हैं। ए बी सी में क्या दे रखा है, यहाँ पे लिखेंगे, चूंकि त्रिभुज एबीसी में एल एम समांतर जो है वो बी सी के है। आपने देखा कि ये भुजा इस भुजा के समांतर है, तो इसके संगत भुजाओं का अनुपात क्या होगा, आपस में बराबर होगा। तो आइए संगत भुजा का अनुपात करते हैं, यानी ए एम बट्टे में एम बी लिखते हैं। क्या लिखेंगे, ए एम बटे में एम बी हमने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, ए एम बटे में एम बी और बराबर में ये वाला एल बटे में एल सी, तो हम लिखेंगे एल बटे में एल सी, हमने लिख दिया। इसको मानेंगे समीकरण एक, तो समीकरण एक मान लिया, सॉरी समीकरण एक मानना है ना, तो दो का है मान लिया समीकरण एक। अब हम क्या करेंगे, पुनः चलते हैं त्रिभुज। अब अगला कंडीशन ये है दिया गया एल एन समांतर सी डी। अब मेरे भाई एल एन, यह है एल एन समांतर सी डी, तो एल एन समांतर इस त्रिभुज में, त्रिभुज ए सी डी में है, है ना, तो इस त्रिभुज में चलेंगे सर, क्या दिक्कत है, चलिए हम तो तैयार ही हैं, आप चलने के लिए तैयार होइए। तो लिखते हैं चूंकि त्रिभुज ए सी डी में, ए सी डी में क्या है, ए सी डी में जो है वो एल एन समांतर सी डी है, एल एन, तो लिखते हैं एल एन समांतर सी डी है, सी डी है, एल एन समांतर सी डी है, है कि नहीं। इसलिए इसलिए हम क्या करेंगे, एल एन समांतर सी डी है, अच्छी बात है, इसलिए हम क्या करेंगे भाई, ए एन बट्टे में एन डी, भुजा का अनुपात बराबर करो ना, तो ए एन बट्टे में एन डी अब बराबर एल बट्टे में एल सी, तो हम लिखेंगे एल बट्टे में एल सी, ये मैंने लिख दिया। इसको मान लेंगे समीकरण दो, समीकरण दो। अब क्या करेंगे, समीकरण एकम एक एवं समीकरण दो से, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि एल का मान एल बटा एल सी, एल बटा एल सी का मान समीकरण दो में रखने पर, सिंपल, तो एल बटा एल सी के जगह पे एम बटा में एम बी हो जाएगा, या फिर समीकरण दो का मान समीकरण एक में रखने पर। तो ये सब लिखने से अच्छा है कि आप लिख दो समीकरण एक एवं समीकरण दो की तुलना करने पर, समीकरण एक एवं समीकरण दो से लिख दो, सिंपल, है ना। तो समीकरण एक में क्या है, ए एम बट्टे में एम बी, तो लिखते हैं ए एम बटे में एम बी, है ना, एम बी बराबर में एल बटे एल सी के जगह पे हम एन बटे एन डी रख देते हैं, ए एन बटे में एन डी। क्या प्रूव हुआ? देख लेते हैं। एम बटे ए बी है, यहाँ एम बटे एम बी है, नहीं अभी प्रूव नहीं हुआ। तो हम क्या करेंगे सर, इसको हम अंक को पलट देते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे क्या, अंक पलटने पर, पलटने पर, पलट ह ह नजर आ रहा है, सॉरी, अंक पलटने पर, पलटने पर, तो पलट देते हैं सर। पलटेंगे तो एम बी ऊपर जाएगा और ए एम नीचे आएगा, उसी तरीके से एन डी ऊपर जाएगा और ए एन नीचे आएगा, है ना, ए नीचे आएगा। अब क्या करेंगे, इसमें भी और इसमें भी दोनों में एक जोड़ देते हैं, दोनों में एक एक जोड़ने पर। तो आइए हम दोनों में एक एक जोड़ते हैं। ये छोटा होने वाला है क्या, देखते हैं सर, छोटा तो हो जाना चाहिए सर। तू मेरी जिंदगी है, है ना। तो अब हम क्या करेंगे सर, एम बी बटे में ए एम प्लस का एक बराबर में एन डी बटे में ए एन प्लस का एक, है ना। अब हम क्या कर सकते हैं सर, जो करना है करो ना सर, एलसीएम ले लो ना, इसके नीचे एक छिपा है, इसके नीचे एक छिपा है, है ना, ए एम है तो ए एम और बट्टे में एम बी और प्लस में ये हो जाएगा ए एम। एलसीएम लेकर के देखना, एलसीएम तो लेने आता है ना, इसको एलसीएम लेंगे तो ए एन होगा और बट्टे में ये हो जाएगा एन डी और प्लस में ये हो जाएगा ए एन। अब बताओ सर जी क्या होगा, तो इसको आगे जब हम सॉल्व करेंगे तो M B plus A M, देखो एम बी आप प्लस में ए एम, एम बी यहाँ से यहाँ तक और ए एम यहाँ से यहाँ तक, ये दोनों मिलाकर के क्या नजर आएंगे, ए बी नजर आएंगे। तो हम क्या करेंगे, ए बी लिख देंगे आसानी से, तो लिख सकते हैं एम बी प्लस में ए एम के जगह पे ए बी, तो हम लिखते हैं ए बी और बट्टे में हमारे पास ए एम है तो हम लिखेंगे ए एम और बराबर में क्या लिखेंगे, एन डी प्लस में ए एन। तो देखो एन डी, एन डी यहाँ से लेके यहाँ तक एन डी और ए एन यहाँ से लेके यहाँ तक ए एन, तो ये दोनों मिलाएंगे तो क्या नजर आएंगे, ए डी नजर आएंगे, तो ए डी रख देंगे उसके जगह पे, यानी एन डी प्लस एन के जगह पे ए डी और बट्टे में ए एन। क्या अभी भी प्रूव हुआ, एम बट्टे में ए बी है और यहाँ ए, ए बी बट्टे एम है, मतलब उल्टा करना पड़ेगा। तो हम लिखते हैं पलटने पर, यहाँ पे ए एम, यहाँ पे लिखते हैं पलटने पर, पलटने पर तो पलट देंगे तो ए एम ऊपर जाएगा और बट्टे में ए बी नीचे आएगा और बराबर में ए एन ऊपर जाएगा, ए एन ऊपर जाएगा और ए डी नीचे आएगा, है ना। अब यहाँ से क्या कर सकते हैं सर, ये आ गया तो पलटने पर ये देखो सेम आ रहा है, हाँ आ रहा है, मतलब प्रूव हो गया, लो प्रूव्ड। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत मेरे भाई, आपने इसको समझा लिया <laughs> मतलब समझ लिया, है ना, हमने समझा लिया। आगे बढ़ते हैं सर, तीसरा आपने सॉल्व कर लिया, चलो सर चौथा सॉल्व करते हैं। चौथा प्रश्न क्या कहता है सर, आकृति छह दशमलव एक नौ में डी ई समांतर ए सी और डी ई समांतर ए ई है, सिद्ध कीजिए कि बी एफ बटे में एफ ई बराबर में बी ई बटे में ई सी। ये सिद्ध करके बताना है, कोनो दिक्कत नहीं है। ए हम फ्लाइट मोड में डाले थे, कॉल वॉल आता होगा, हाँ कोई बात नहीं है। तो इसको कैसे सिद्ध करेंगे, सिद्ध करना एकदम हलवा है, आइए ना मैं आपको बताता हूँ। देखो करना क्या है सर, यहाँ से देखो, आ, कोई बात नहीं, पहला कंडीशन है कि डी समांतर ए सी, तो डी समांतर ए सी कहाँ है सर, डी ई, ये रहा डी ई समांतर ए सी, ये रहा ए सी। तो सबसे पहली बात देखो डी समांतर ए सी किस त्रिभुज में है, तो देखो डी समांतर ए सी जो आपको नजर आएंगे वो त्रिभुज बी ए और सी में नजर आएंगे, है ना, डी समांतर बी सी। अब डी समांतर बी सी है, जब डी समांतर बी सी है तो इसके संगत भुजा का अनुपात क्या होंगे, आपस में बराबर होंगे। तो हम लिखेंगे यहाँ पे, सबसे पहले ये तो सिद्ध करना है, लिख दो यहाँ पे सिद्ध करना है, सिद्ध करना करना है। तो आपको सिद्ध क्या करना है सर, वो है कि बी एफ और एफ ई बराबर में बी ई और बटे में ई सी, ये सिद्ध करना है। अब मेरे भाई देख लो क्या करेंगे, और लिखेंगे कि चूंकि, है ना, चूंकि त्रिभुज किसमें, तो ए बी सी में, ए बी सी में क्या दे रखा है सर, दे रखा है डी समांतर ए सी, डी ई समांतर ए सी है, इसलिए हम कह सकते हैं कि इसके संगत भुजा का अनुपात बराबर होंगे। तो आइए हम इसका बराबर कर देते हैं। कैसे बराबर करेंगे सर, तो वो होगा क्या, आ, करते हैं क्या, बी डी बट्टे में डी ए या ए डी कुछ भी कह सकते हो, है ना। तो बी डी बट्टे में डी ए कर देते हैं, ठीक है। हम लिखते हैं कि बी डी है ना, बी डी बी डी बट्टे में डी ए हमने लिख दिया, बी डी बट्टे में डी ए, अच्छी बात है। और बराबर में इधर आ गया बी ई बट्टे में ई सी, है ना, तब बी ई बट्टे में ई सी लिख देते हैं, बी ई बट्टे में ई सी, लो हमने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। इसको मान लेंगे समीकरण एक, समीकरण एक। ये कैसे आया, क्योंकि डी समांतर ए सी है तो संगत भुजा का अनुपात बराबर होंगे, है ना। तो आप इसको देखेंगे, ये वाले जो लाइनिंग हम किए हैं उसी में देखो तो ए डी बट्टे में डी बी और बराबर में क्या लिखेंगे, बी ई और बट्टे में ई सी। ये बी एफ मत लिख देना क्योंकि ये अलग त्रिभुज में है वो, इसको भूल करके, ठीक है। हाँ, अब यहां से हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे सर, अब यहां से फिर चलेंगे, हमको दे रखा है डी समांतर ए ई, तो डी ई कौन है सर, डी डी एफ है, सॉरी डी एफ ये है, डी एफ समांतर ए ई, तो ए ई ये है। ये किस त्रिभुज में होगा, इस त्रिभुज में होगा, यहां से लेकर के यहां तक, इसी त्रिभुज में ना होगा, है ना, त्रिभुज ए बी ई में होगा। तो हम लिखेंगे, है ना, चूंकि त्रिभुज है ना ए बी ई में या बी ए ई में, कुछ भी कह सकते, ए बी ई में, ई में क्या है सर, डी एफ समांतर ए ई है, डी एफ समांतर ए ई है, इसलिए हम कह सकते हैं क्या होगा, तो इसके संगत भुजा का अनुपात बराबर होगा। तो हम लिखेंगे ए डी बट्टे में डी बी, तो आइए लिखते हैं ए डी बट्टे में डी बी, हमने बराबर कर दिया ए डी बट्टे में डी बी। अब बराबर में क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा बी एफ बट्टे में ई एफ या एफ ही कह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो बी एफ, तो बी एफ और बट्टे में एफ ई, एफ ई हमने लिख दिया, है ना। अब कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, इसको मान लेंगे समीकरण दो। अब लिखेंगे क्या, समीकरण एक एवं समीकरण दो से तुलना करने पर लिखते हैं समीकरण एक एवं समीकरण दो से, दो से, ठीक है। तो समीकरण एक क्या है सर, समीकरण एक हमारे पास ये है कि बी डी बट्टे में डी ए बराबर बी ई बट्टे में ई सी, है ना। और उसके बाद है ना समीकरण एक है, ये दो ना होगा। उसके बाद समीकरण दो हमारे पास क्या है, ए डी बट्टे में डी बी बराबर बी एफ बट्टे में एफ ई। कहीं मिस्टेक तो नहीं ना किए हैं सर, हम्म? इसमें भी तो वही होगा, बी डी बट्टे में डी ए, तब बी डी बट्टे में डी ए, वही तो है। अच्छा एक मिनट देखो, ये दोनों बराबर है, दोनों बराबर करके लिखना जैसे लिखते हैं, ये वाला पार्ट देखो और ये वाला पार्ट देखो, दोनों बराबर है, लेकिन हमने उलट पुलट कर दिया है, है ना। हमने उलट पुलट क्या कर दिया है, जैसे ये था ऊपर से ही लाए थे ए डी, या फिर नीचे से लिखे थे ना बी डी, तो नीचे से ही लिखो, क्योंकि बी डी बट्टे में डी ए लिखे थे समीकरण एक में, तो समीकरण दो में भी इसमें भी लिखो बी डी बट्टे में डी ए, है ना। तो आइए हम लिखते हैं, यहाँ पे लिखो, ये सब ध्यान से रखना, ठीक है, नहीं तो गलती हो जाएगी। बी डी है ना, बी डी और बट्टे में डी ए, मैंने समीकरण दो में भी वैसे ही किया, ठीक है, ओके। ये आपने